आज मैं जो बना रही हूँ ये वाला दाल कितने लोग को पता है और काते कितने लोग है कमेंट जरूर कीजिए हैलो दोस्तों नमस्ते आप सब कैसे हैं मैं ठीक हूँ आज इस व्लोग में मैं शेयर कर रही हूँ लंच बोक्स के लिए मैं क्या क्या बनाए वही शेयर करूंगी इसका जो इंदी का नाम है नहीं पता मुझे को मैंने इसको गूगल में सर्च करके निकाला है इसका नमस में दिखा रहा था कि कुलती की सही है कि नहीं आप अपना स्टेट में अपना जगा पे आप क्या बोलत इसको जरूर बताईएगा तो और मैं कुलती को पहले दिन नी पानी में फुला के रख दी थी उसको मैं कुकर में चड़ा दी कम से कम चार से लेकी आर्सीटी लगता है ये पकने में उसको तो छूला पे चड़ा दिया है उसके बाद में यहां बेंडी काटने लगी बेंड कीरा भी रहता है वो पता नहीं चलता है इसलिए मैं चोटा ही काटती हूं इसी का बीच में सीटी भी आने लगा है ये जो डाल है बहुत दिनों से मेरे पास पड़ा हुआ था ये हेल्थ के लिए अच्छा होता है इसलिए मैं निकालकर आज बना लिया है इस तरह से सारा ब पहले मैं इस कड़ाई में तेल डाली उसके बाद सरसो डाली थी वो भूनने के बाद लाल मिश डाली थी वो भी भूनने के बाद इसमें में जो कटकर के रखे थी बेंडी वो भी डाल दिया है उसके बाद थोड़ा सा नमक आड़ करके इसको अच्छे से मिला लिया है बुज पता अभी का टाइम पर डालेंगे तो इसका स्वाद बहुत अच्छा लगता है बेंडी आलमोश बूरने के बाद लास्ट में में लालमिच के बदले इस तरह से जो पॉडर में बनाकर रखती हूं यह और कुछ नहीं है इसमें में मुंगफली और लालमिच ऐसे कुछ दाल म कम हो गया है दाल भी अच्छे से पक चुका है इसमें सा में पानी हटा दूंगी उसके बाद थोड़े सा डाल को मिक्सी जार में डाल कर अक्छे से में पीछ लोंगी पीछने के बाद इसिसको इस दाल में डाल कर मिला हूंगी और इस्मinea उमली भी डालना होता है इस यह कह पानी में विगो कर राखे ती उसको इस तर्फ में दाला नहीं सब्वा कालमेच को अर झाल और इसमें मैं डाली हूँ हिंग यी भी बूनने के बाद इसमें जो मिक्स करके रखे ती दाल वला पानी वी इसमें डाल दूंगी उसके बाद थोड़ा सा नमक पी आड कर लिया है इसको अच्छे से उबालने देना है एक्छिली इसको जादा गाड़ा बनाते हैं पर मैं इस को पतला ही बनाई हूं आप अगर बनाना चाहती तो इस डाल को अब इसको गाड़ा बनाने के लिए और थोड़ा जादा डाल को पीस कर इसमें डालेंगे तो अच्छे से गाड़ा बन जाता है इस तरह से में उबालने के बाद थोड़ा सा धनिया पता डाल कर छूला बंद कर लिया है अब मैं लंच बॉक्स पैक कर लूँगी इस तरह से आपको यह वीडियो कैसा लगा है अगर आपको यह व्लॉग अच्छा लगा तो जरूर लाइक कीजिए ज्यादा सा ज्यादा शेयर कीजिए आपको यह व्लॉग कैसे लगा है जरूर कमेंट करके बताएए यदि ह हमारा चैनल को पहले बात देखते हो अब तक सब्सक्राइब ने किया तो प्लिस सब्सक्राइब कीजिए अब तक इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद